Hello everyone, welcome to my channel Flayaminds. So, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि students अपना काम classroom app पर teachers को कैसे submit कर सकते हैं. तो आए ये शुरू करते हैं. तो जैसे कि आपको पता ही आए कि मैंने आपको पहले अपनी वीडियो में PDF बनाना अल्रीटी बताया हुआ है. तो अब मैं आपको बताऊंगी कि हम classroom app में अपना काम कैसे submit कर सकते हैं. यानि जब teacher आपको काम assign करेगी उसके बाद हम उनको कैसे hand in कर सकते हैं अपना work. तो इसके लिए पहले ही मैंने already share यहाँ पर already PDF बनाया हुआ है तो इसको आपको share करना है classroom app पर. तो इसके लिए सबसे top में आपको share वाले option पर click करना है. Then नीचे आपको बहुत सारे options नजर आ रहे हैं जिसके अंदर whatsapp, messages, email, gmail और classroom का option है. आपको इसको classroom app पर share करने के लिए classroom app पर click करना है. Then कुछ ऐसा interface आपके सामने आएगा. Then after that आपको add to assignment वाले option पर click करना है. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो teacher ने हमारको काम भीजा हुआ है वो यहाँ पर show हो रहा है. अब यहाँ पर अपना काम उनको कैसे submit करना है उसके लिए सबसे पहले आपको उनके दिये हुए काम पर click करना है. Then इसमें यहाँ पर time लगेगा आपको wait करना होगा. यहाँ पर दीरे दीरे load हो रहा है. Then इसको आपको उपर scroll up करना है. Then आप देख सकते हैं जो हमने काम अपना PDF बनाया था जिसका वो यहाँ पर इस तरीके से show हो रहा है. इसके बाद आपको down नीचे turn in को option आ रहा है. आपको turn in वाले option पर click करना है. Then इसके बाद एक ऐसा आपके interface आपके सामनी है. इसके बाद आपको turn in वाले option पर click करना है. इस सामनी है. इसके बाद आपको turn in वाले option पर click करना है. इसको होने में time लगेगा. आप देख सकते हैं work submitted का नीचे option show होने लग गया है.